नमस्कार मैं आत्री विश्वास रॉय नौर्टीस्ट को उसकी कल्चर और उसकी गौरफशाली इतिहास को कम लोग जानते हैं और वो कम इसलिए भी हैं क्योंकि पूर्वोत्तर से बाहर कभी ये कहानियां बताई ही नहीं गई वैसे ही अतीत का एक दमदार नाम है लचित बोर्फुखान असाम में 600 साल तक राज करने वाली अहोम किंग्डम के सबसे बड़े योध्धा उनकी वीरता की कहानी अगर आप सुन ले तो शायद आपके दिमाग में जो सूपर हीरोज की तस्वीरे हैं उसमें लचित एड हो जाएंगे मैंने अहोम के इस जेनरल लचित की कहानी पर एक वीडियो पहले भी बनाई थी जिसे आप देखेंगे तो जानेंगे कि ये कहानी क्यों देश को बतानी जरूरी है पर अब ये मुम्किन होता दिखाई दे रहा है भारतिय फिल्म जगत को आरारार और बाहुबली जैसी ब्लॉक बस्टर पीरियड फिल्म देने वाले राइटर अब ब्रम्ह पुत्र के बेटे की कहानी देश को बताने जा रहे है मश्हूर राइटर डाइरेक्टर विजेंदर प्रसाद की नई बुक है ब्रम्ह पुत्र दे अहोम सन राइजिज साउथ फिल्म इंडस्टरी के आइकॉन विजेंदर आरारार, बाहुबली, मनिकर्निका, मगधीरा और बजरंगी भाईजान जैसे फिल्मों के स्क्रिप्ट के लिए जाने जाते हैं और उसी कलम की धार से वो ब्रम्ह पुत्र के सबसे बड़े हीरो की कहानी लिख रहे हैं और इसमें उनका साथ दिया कुलप्रीत यादव ने कोस्टगार्टे रिटाइड कुलप्रीत, मिलिटरी और नेवी पर बहुत बुक्स लिख चुके हैं और इतिहास गवा है कि मशूर बैटल अफ सराइगाट में जब मुगलों की जीत तै थी तब लचित बोर पुकान की अहोम आर्मी ने नेवी के जरिये ही ब्रम्ह पुत्र के किनारे हारी बाजी को जीत में बदल दिया था स्क्रिप्ट राइटर का नाम ही काफी है ये समझने के लिए कि ये बुक इस महान अहोम जेनरल को सबसे बड़ी ट्रिब्यूट होगी क्योंकि ये उस गौरफ का बखान वैसे ही करेंगे जिसकी हकदार लचित की स्टोरी है ये मच अवेटेड बुक अरली जून से हमारे हातों में होगी इस बुक में लचित कई शौरे की कहानियों के साथ उनकी लव लाइफ भी होगी और मुगलों की हार भी मैं अभी से एक्साइटेड हूँ इस बुक को पढ़ने के लिए आप क्या सोचते हैं लचित बोर्फुकान और इस बुक पर कमेंट में जरूर बताईएगा और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए चानल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ बने रहिएगा और इस लिंक में उनकी पूरी कहानी भी देखिएगा नमस्कार